Hello students, I am Stuti Gupta, your maths teacher. Today we start class 10th maths chapter 5 exercise 5.2. बेटे please like share and subscribe this channel. Question number 17 ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, एग्ज़ाम में आया हुआ है आपको पहले। Find the twentieth term from the last term of the AP 3 8 13 253। आपको ये एपी का सीक्वेंस दिया गया है। आपको बेटा क्वेश्चन में बोला गया है twentieth term from the last, last से आपने ट्वेंटियथ टर्म निकाल के बतानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमें गिवन दिया गया है वो हम लिख रहे हैं। गिवन है हमारे पास एपी, वो है 3 8 13 डैश डैश 253, ठीक है। तो इस एपी को हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं 3 8 13, यहाँ पे हमने कुछ टर्म्स ले ली, ठीक है। ये हमारे पास 253 है, इससे पहले वाले टर्म है 248, इसमें हम 5 ऐड करेंगे तो 253 बनेगा, ठीक है। अगेन हम इसके पहले वाले टर्म ले लेते हैं, इससे 5 लेस करते हैं तो 243, ठीक है। 243 में हमने 5 ऐड किया, हमारे पास ये टर्म आई। कैसे बेटा, ये हमारे पास ए वन है, ये हमारे पास क्या है ए टू, ये है ए थ्री, ओके। ए वन से हम आइडिया लगा रहे हैं, यहाँ पे जो इंक्रीज़ हो रहा है नंबर वो कितना इंक्रीज़ हो रहा है, 5 इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो हमारे पास डी है बेटा वो क्या है, 5 है, ओके। यहाँ पे ए वन हमारे पास 3 है और डी जो है ए टू माइनस ए वन, तो वो आ जाएगा एट माइनस थ्री, ठीक है। तो ये आ गया 5, ओके। इसलिए हमने क्या किया, ये जो आपको टर्म बना के बताई है, ठीक है, 5 5 इंक्रीज हो रहा है, बीच में हमने छोड़ दिया एपी, बट लास्ट के नंबर हमने बना लिए। क्यों बेटा, क्योंकि हमें इसको क्या करना था, रिवर्स करना था। इस सीरीज़ को हमने क्या करना था, रिवर्स करना था, ठीक है। ये हमारे पास रिवर्स करके क्या बन गई, न्यू सीरीज़ बन गई। न्यू सीरीज़ बोलो, न्यू सीक्वेंस बोलो, ठीक है। न्यू क्या बन गया, ये सीक्वेंस बन गया एक, ओके बेटा। यहाँ पे हमारे पास आ गया 253, जो हमने लास्ट टर्म है यहाँ पे वो हमने फर्स्ट टर्म ले ली, 248 सेकंड टर्म आ गई, 243 हमारे पास थर्ड टर्म, सो ऑन ऐसे। अब ये 13 यहाँ पे आ जाएगा, ये 8 यहाँ पे आ जाएगा और ये 3 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है बेटा। और यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट टर्म बनी है वो है 253, ठीक है। ये सारा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें क्वेश्चन में पूछा गया है twentieth term from the last, इसलिए हमने सीरीज़ को चेंज कर लिया, सीक्वेंस को चेंज कर लिया, उसको हमने सीक्वेंस को रिवर्स कर लिया, ठीक है। जो लास्ट टर्म थी उसको हमने फर्स्ट बना लिया, ठीक है बेटा। और जो हमने दूसरी टर्म्स ली थी, ये हमारी सेकंड टर्म एंड ये थर्ड टर्म। ओके बेटा, और जो फर्स्ट की टर्म थी पहले वाली वो हमारी लास्ट टर्म बन गई। ओके बेटा, अब डी यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे ए वन ये है, ए टू ये है, ए थ्री ये है, ठीक है। तो डी क्या आएगा बेटा, A two minus A one, ये है यहाँ पे two forty eight minus two fifty three, तो डी की वैल्यू आ जाएगी एट में से थ्री गया फाइव, ठीक है बेटा, एट में से थ्री गया, यहाँ पे क्या आएगा, नहीं निकलेगा क्योंकि टू फोर्टी एट छोटा नंबर है, बड़े नंबर से आप निकालेंगे टू फिफ्टी थ्री में से, तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा आपके पास। ओके, यहाँ पे बड़े नंबर के साथ आपके पास क्या लगा हुआ, माइनस लगा हुआ है, इसलिए, ठीक है बेटा, ये आ गया डी। अब हमें लास्ट की टर्म भी दी गई है, एन टर्म, ठीक है, ए एन आपको दिया गया है, यहाँ पे थ्री दिया गया है। अब ए ट्वेंटियथ आप निकाल सकते हैं, यस निकाल सकते हैं। उसके लिए हमें ए वन चाहिए था और ए डी चाहिए था, ठीक है। तो ट्वेंटियथ टर्म आपको बोला है लास्ट में, अब हमने सीक्वेंस को ही चेंज कर लिया तो हमारी ट्वेंटियथ टर्म कहाँ से आ जाएगी, अब यहाँ सीधे से आ जाएगी, ठीक है। तो ये आ गया ए प्लस जनरल टर्म का फार्मूला नाइनटीन डी, तो ए की वैल्यू है हमारे पास two fifty three plus nineteen, D की वैल्यू है माइनस फाइव, तो आप लिखेंगे two fifty three minus ninety five, तो आपने इसको सॉल्व किया, थर्टीन में से फाइव गया एट, फोर, फोर्टीन में से नाइन गया फाइव, वन। ए जो ट्वेंटियथ आई है आपकी लास्ट से वो आई है वन फिफ्टी एट। ओके बेटा, तो आप लिखेंगे, तो ये हमने राइट किया, hence twentieth term from last is one fifty eight. Next question, question number eighteen में दिया गया the sum of fourth and eighth term of an A P is twenty four and the sum of the six and tenth term of A P is forty four, find the first three terms of A P. बेटा आपको क्वेश्चन में फोर्थ और एट्थ टर्म का दोनों का जो सम है वो दिया गया है ट्वेंटी फोर, फिर नेक्स्ट में दिया गया है सिक्स एंड टेंथ टर्म का सम दिया गया है फोर्टी फोर। आपको फर्स्ट थ्री एपी फाइंड करके बताने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेट करेंगे ए जो है be the first term, A be the first term of AP, ठीक है, and D be the common difference, be the common difference. Okay बेटा, ये हमने ले लिया। अब हम बनाएंगे गिवन जो हमें दिया गया है उसकी इक्वेशन बनाएंगे। ए फोर प्लस ए एट जो दिया गया है उसका सम है ट्वेंटी फोर। ओके बेटा, ये हमें दिया गया है। अब ए फोर हम जनरल टर्म का फॉर्मूला लगाएंगे, A plus three D plus A plus seven D is equal to twenty four.
प्लस करेंगे आप इसको, two A plus ten D is equal to twenty four. अब ये देख रहे हैं होल टर्म डिवाइड हो रही है, तो आप करेंगे इसको डिवाइड बाय, अ, टू, तो आप लिखेंगे divide whole equation by two, ठीक है। टू से आपने डिवाइड किया, आपके पास आया A plus five D is equal to twelve. इसको ले लेंगे आप फर्स्ट इक्वेशन, ओके। अब हमें ए पी फाइंड करने हैं बेटा, तो हमें ये गिवन कंडीशन दी गई है ए फोर और ए एट का सम जो है ट्वेंटी फोर है। दूसरी कंडीशन दी गई है ए सिक्स और ए टेन, इसका जो सम है फोर्टी फोर है। हम इन दोनों की इक्वेशन से बेटा ए और डी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो A plus six five D हो जाएगा, एक कम हो जाएगा नंबर इससे। ए प्लस टेन है तो टेन से एक नंबर कम डी, ये कौन सी हम, अ, ले रहे हैं, जनरल फॉर्म ले रहे हैं, ठीक है। तो फोर्टी फोर आ जाएगा हमारे पास। अब नेक्स्ट इसको बेटा प्लस करिए, ये आ गया। अगेन ये डिवाइड हो रही है किससे, तो आप लिखेंगे होल इक्वेशन डिवाइड हो रही है टू से, तो टू से आपने डिवाइड किया, A plus seven D is equal to twenty two, ये सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से आप क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। Subtracting first equation from second equation, ठीक है। तो ये हमारे पास है, फ-, अ, सेकंड वाली है A plus seven D is equal to twenty two, A plus five D is equal to twelve. तो सब्ट्रैक्टिंग के लिए आप साइन लगाते हैं यहाँ पे माइनस, बेटा कट हो गया ये आपके पास, यहाँ पे टू डी आ गया और ये टेन, डी की वैल्यू आ गया आपके पास फाइव, टू इधर आके डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको पुट करेंगे किसी एक इक्वेशन में, इन फर्स्ट में ही कर देते हैं, ठीक है। In first equation, in first equation, ठीक है बेटा। फर्स्ट इक्वेशन है हमारे पास ए प्लस फाइव डी की value five is equal to twelve, A is equal to twelve, five five ज़ा twenty five, A is equal to minus thirteen, क्योंकि बड़े नंबर के साथ माइनस लगा है, प्लस माइनस माइनस और माइनस थर्टीन। ए भी आ गया हमारे पास और डी भी आ गया, ठीक है। तो हम ए पी निकाल सकते हैं। ए पी फर्स्ट टर्म है माइनस थर्टीन, ए सेकेंड हमारे पास आएगा A plus D is equal to minus thirteen plus five, तो ये आ जाएगा माइनस एट। ए थ्री आएगा बेटा हमारे पास A plus two D is equal to minus thirteen plus two, D है ये माइनस थर्टीन प्लस टेन, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। तो आप लिखेंगे हेंस, आपने लिखा बेटा first three terms of A P is minus thirteen, minus eight and minus three. Next question, question number 19 में बोला गया है बेटा Subba Rao started work in 1995 at an annual salary rupees 5000, ठीक है। सुब्बा राव कोई आदमी है, उसने ना 1995 में, अ, जो वर्क स्टार्ट किया था उसकी सैलरी थी उस टाइम 5000 and received an increment of rupees 200 each year, और उसको हर साल इंक्रीमेंट मिल रहा था, ठीक है, 200 का। In which year did his income reach rupees 7000, उसके कौन से ईयर में उसकी जो सैलरी है 7000 हो जाएगी, ठीक है। सबसे पहले आप लिखेंगे एनुअल, अ, सैलरी ऑफ सुब्बा राव, तो आप लिखेंगे सुब्बा राव सैलरी, ठीक है। तो वो कितनी है आपके पास, रुपीज़ 5000, ओके। तो एनुअल इंक्रीमेंट जो है उसका एनुअल इंक्रीमेंट है रुपीज़ 200, ओके बेटा। अब यहाँ से हम देखेंगे जो फर्स्ट सैलरी है उसकी 5000 है, हर साल उसका इंक्रीमेंट हो रहा है 200 का, तो हम इसे एपी फॉर्म करेंगे। तो ये आ जा फर्स्ट हमारे पास फर्स्ट ईयर में जो इसकी सैलरी थी वो ये थी, सेकंड ईयर में बेटा 200 ऐड हो जाएगा तो फाइव टू हंड्रेड आ जाएगा, नाइनटीन, अ, नाइन्टी सिक्स में आ जाएगा ये, ठीक है। तो फाइव फोर हंड्रेड नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, ऐसे ऐसे लास्ट में उसकी जो सैलरी है वो है 7000, ठीक है। ये दी गई है कि कौन से ईयर में होगी, तो अब हमें नहीं पता तो हम इसके लिए क्या डालेंगे, एंथ ईयर में होगी, ठीक है। तो ये ए वन आ जाएगा, ए टू आ जाएगा, ए थ्री, तो लास्ट में इसको हम ले लेंगे ए एन, मतलब एन टर्म ये हमारी बन गई, ओके बेटा। क्योंकि हमें पूछा गया है कि उसके पास 7000 है, ये कौन से ईयर में बनेंगे, ओके बेटा। अब नेक्स्ट हमारे पास ये ए पी में हमें ए वन मिल गया, फर्स्ट टर्म आ गई हमारे पास, डी आ गया हमारे पास five thousand minus, uh, five hundred, uh, thousand, और ये आ जाएगा 200 डी, ठीक है। और हमारे पास ए एन एंथ टर्म दी गई है कितनी, 7000, क्लियर है बेटा। अब हमें क्या फाइंड करना है, इन विच ईयर, मतलब कौन सा ईयर था वो एन हमें, हमें फाइंड करना है। तो इसके लिए एन टर्म का formula A N, A plus N minus one D, A N आपको दिया गया है एन टर्म 7000, ए है 5000 प्लस एन माइनस वन डी की वैल्यू आ गई 200। अब आप इसको सॉल्व करेंगे बेटा, Seven thousand minus five thousand is equal to N minus one two hundred. यहाँ पे हमारे पास आ गया two thousand N minus one और ये टू हंड्रेड आ गया यहाँ पे नीचे, कैंसिल किया आपने, टेन आ गया, टेन प्लस वन आ गया ये वाला, एन हमारे पास आ गया इलेवन। मतलब इलेवेंथ ईयर में जो हमारी सैलरी थी वो कितनी थी, सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो इलेवेंथ ईयर में थी, इन विच ईयर, तो आपको अगर ईयर बताना है नाइनटीन नाइन्टी फाइव, वो भी आपको फिर निकाल के बताना पड़ेगा। कैसे, जैसे हमारे पास नाइनटीन नाइन्टी फाइव एक ये बना सीक्वेंस, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स हुआ, नाइनटीन नाइन्टी सेवन हुआ, ठीक है। तो लास्ट में हमारे पास क्या आ रहा है, यहाँ पे हमें लास्ट का ईयर बताना है, तो ए वन हमारे पास नाइनटीन नाइन्टी फाइव हो गया। अब नेक्स्ट हमारे पास डी जो आ जाएगा, इसमें देख रहे हैं आप डिफरेंस वन आ जाएगा, ओके। और हमें एन दिया गया है यहाँ पे इलेवन आ गया हमारे पास, तो एन टर्म हमारे पास आ जाएगी A plus N minus one D, तो ए एन हमें निकाल के बताना है, तो ये आ जाएगा हमारे पास nineteen ninety five plus N, N कितना है बेटा हमारे पास इलेवन है, eleven minus one D one है, ठीक है। तो ये आ जाएगा nineteen ninety five plus ten, ten one ज़ा टेन, तो ये आ जाएगा टू थाउजेंड फाइव। मतलब टू थाउजेंड फाइव में हमारी जो सैलरी थी वो कितनी थी, सात हज़ार थी। आपने बता दिया hence in two thousand five his income was rupees seven thousand, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए बेटा, Ramkali saved rupees five in the first week at a year and then increased her weekly saving by rupees one point seventy five. If in the nth week her weekly salary becomes rupees twenty point seventy five, find N. आपको बोला गया है एक रामकली है वो क्या करती है, आ, हर वीक जो है रुपीज़ फाइव, क्या हर वीक नहीं सॉरी फर्स्ट वीक में उसके पास रुपीज़ फाइव थे जो उसने क्या किया था, सेव किए थे, ठीक है। फिर उसने क्या किया, next year increase her weekly saving by one point seven five, ठीक है। फिर वो हर साल क्या करती गई, अपनी जो सेविंग थी उसमें वन पॉइंट सेवन फाइव इन डालती गई, ठीक है। मतलब जैसे फर्स्ट साल में उसने पाँच रुपये सेव किए फर्स्ट वीक में, सेकेंड वीक में उसने किए बेटा फाइव प्लस ये हो जाएगा, तो आप लिखेंगे सेव्ड अमाउंट, ठीक है। तो आप लिखेंगे सेव्ड Income in first week, first week में उसके पास कितने थे, रुपीज़ फाइव, ठीक है। तो सेम यही लिखेंगे सेकंड वीक, तो rupees five plus one point seven five, okay. फिर आप लिखेंगे थर्ड वीक में, तो रुपीज़ ये हो जाएगा आपके पास रुपीज़ सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव में आप डालेंगे वन पॉइंट सेवन फाइव, तो ये आ जाएगा रुपीज़ ज़ीरो फाइव पॉइंट एट, ठीक है, ये आ जाएगा। और इससे हमारा जो एपी का सीक्वेंस बना वो ये बना five, six point seventy five, eight point fifty, है ना, सो ऑन। तो हमें लास्ट में ये भी बोला है एंथ वीक में जो उसकी सेविंग थी वो इतनी होगी एंथ वीक में, ठीक है। तो एंथ वीक हमें, अ, हम ये ले रहे हैं कि लास्ट में उसकी एंथ वीक है, हमें नहीं पता इंक्रीज़ हो रही है तो वैल्यू बाद में ही आएगी, है ना। तो इसलिए ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया, ये ए थ्री हो गया, तो इसको हम ले लेंगे ए एन। ओके बेटा, अब हमें ए वन की वैल्यू पता है फाइव, डी की वैल्यू पता है, ये हमारे पास वन पॉइंट सेवन फाइव है। एंड ये कैसे निकाला हमने, हमारे पास इंक्रीमेंट कितना था, one point increment sorry increase हो रही थी सेविंग one point seventy five, one point seventy five, तो इसलिए हमने वन पॉइंट सेवेंटी फाइव इसका डिफरेंस ले लिया बेटा। ए एन हमारे पास कितना है, twenty point seventy five. Okay, nth term का फार्मूला है A plus N minus one D. क्यों? क्योंकि हमारे पास हमें एन की वैल्यू फाइंड करनी है, इसलिए हम ये फार्मूला यूज़ कर रहे हैं। ए की वैल्यू है five plus N minus one, D की वैल्यू है वन पॉइंट सेवेंटी फाइव, ठीक है बेटा। अब आप ट्वेंटी ये इसमें से फाइव माइनस करेंगे, N minus one, one point seventy five, तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन पॉइंट सेवेंटी फाइव, और ये नंबर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर नीचे आ जाएगा, डिवाइड करेगा इसको एन माइनस वन। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये डेसिमल से ये डेसिमल कट हो गया। अब इसको आप फाइव से काटिए, ठीक है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। फिर से आपने इसे फाइव से काटा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव से काटिए बेटा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सेवन वन ज़ा सेवन नाइन ज़ा, ठीक है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई नाइन इज इक्वल टू, ये वन इधर आ जाएगा प्लस, और ये एन, एन की वैल्यू आ गई हमारे पास टेन, ठीक है। मतलब इन्होंने सीधा सीधा हमें एन पूछा था, वो हमारे पास एन क्या आ गया, टेन आ गया, ठीक है। तो आप लिखेंगे टेंथ ईयर में इसके पास इतनी सेविंग हुई, ओके, लास्ट में आप राइट करेंगे।
तो लिख लिया हमने, in tenth week her salary becomes rupees this. Okay, thank you.